हलो, आम मेकिंग ब्राउन राइस पुलाओ और इसके लिए हमें चाहिए ब्राउन राइस सोप की हुए एक बड़े बोल और एक छोटा बोल कॉर्ण, एक छोटा बोल गाजर, एक छोटा बोल हराशिम लमिर्च, एक छोटा बोल रेडबल पपर और एक छोटा बोल मतर और में थोड़ा सा ओयल देंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे यह गड़म हो गया एनफ तो अब हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा ओयल जास लिलिल बिक विक विक उचेल दी और एक चीज यह वीडियो मैं अपने ऑफिस में बनारी हूँ सो चीज थोड़ा मैस्टफ है I hope you don't mind at all अब तेल करम हो गया अब हम इसमें डाल लेंगे करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें अब हम इसमें एक एक करके सब डाल देंगे सब सारी सब्सक्राइब अगेरे पहले बाजर देन खडाशी मलमर्च तन रेड़ बेल पपर अब अब तर आखिर में पॉर्ण कि आप देखे हैं कभी चीज बहुत हेल्डी है अब यह थोड़ा सा सौटे हो जाएगा कि करने के बाद हम इसमें चावल डब देंगे अब यह थोड़ा सौटे हो गया अब फिर हम इसमें चावल डब देंगे और ऐसा ही एक बूल पानी जैसा कि हमने चावल डाला था था और थोड़ा सौटे हैं कि इतना चावल उतना पानी और थोड़ा सा पानी लगेगा और थोड़ा सा पानी आड़ कर देते हैं अब तो न गदेते हैं कि अब टब देते हैं तो सब एक साथ डाल दिया, अभी हम इसको धकन लगा देते हैं, प्रिशर का धकन लगा दिया, अभी ये इस स्लो में पकेगा, दो जीटी तक, तब तक आप लोग बीट कीजिए, स्टेड़ खुछ अटेड़को? नहाँ है जहाँ के लिए में खुछ किल और नहाँ अगता है कर और है अज़कर थे विए इसको थोड़ी दे बाद ओपेन करेंगे करीब 15-20 मिनिट तक रहन देंगे अभी 15 मिनिट हो गया है तो अभी हम इसको ओपेन करने वाले आए कि रेडी हो गया है हमारा आण राइस पुलाव अभी हम इसको सुर्फ करेंगे अभी डेडी हो गया हमारा ब्राउन राइस पुलाव आई कोप यू गया राइस पुलाव डाइस लाइस लाइड अक्यू नहरे बतोती वेलाने के लिएते हैंच कर दिये। खहीं है जिक वॉराने झमैने कहाओ कोणो कर देय। कर दो गडओ एक वातो खा मलत फॉब एक रड़ एक वा